गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों how are you all I hope all are good बच्चों, आज मैं आपको कुछ नया समझाने वाली हूँ। क्या समझाने वाली हूँ? आप देख रहे हैं जैसे कि लिखा हुआ, ये किस बुक का चैप्टर है आपके? ये पाठ पाँच, शब्द और वाक्य आपकी अतुल्य व्याकरण पुस्तक जो है, उसका ये चैप्टर है। तो आज मैं आपको ये समझाने वाली हूँ। ये आपको सिर्फ़ समझना है बेटा, कॉपी में नहीं करना है। तो आज मैं आपको समझाऊँगी कि शब्द कैसे बनते हैं और वाक्य कैसे बनते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने पिक्चर्स लगा रखी हैं ये। ये आप पहचान रहे हैं किस चीज़ की पिक्चर है? बताइए। कलश, ठीक है? और ये क्या है? मोर। और ये है महल। और ये क्या है? मछली। लेकिन अब हम इन सबको लिखने के लिए किसकी सहायता लेते हैं? इनको लिखने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होगी? वर्ण की। हमें वर्ण या अक्षर चाहिए। तो जब हम कलश बोल रहे हैं तो हमें सबसे पहले क की आवाज़ आ रही है, ठीक है? तो हम लिखेंगे क। ये हमारा क वर्ण हुआ। अब क, ल। अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? ल। और अब किसकी आवाज़ आ रही है? कलश। श की आवाज़ आ रही है। तो अब हम यहाँ पर श बना देंगे। ठीक है? तो अब ये देख रहे हैं आप, इन तीन वर्णों के मिलने से हमारा एक शब्द बन रहा है। क्या? कलश। ठीक है? इन तीन वर्णों के मेल से हमारा एक शब्द बना कलश। अब ये क्या है? ये है मोर। अब हम मोर लिखेंगे तो सबसे पहले हमें आवाज़ आ रही है माँ की, ठीक है? माँ और इसके साथ कौन सी मात्रा की आवाज़ आ रही है हमें? ओ की मात्रा की। तो यहीं पर हम ओ की मात्रा चलिए लगा देते हैं। मो। और आवाज़ आ रही है र की, ठीक है? अब हमारा शब्द हुआ मोर। तो यहाँ पर इन वर्णों की सहायता से हमारा शब्द बना मोर। समझ में आ रहा है आपको? वर्णों के मिलाने से ही शब्द बनते हैं। दो या दो से ज़्यादा वर्णों के सही मेल से शब्द बनते हैं। अभी मैं आपको इन शब्दों को अगर हम आगे पीछे इन वर्डों को हम आगे पीछे कर देंगे तो हमारे शब्द वो सही नहीं बनेंगे। अभी मैं आगे आपको बताऊँगी, ठीक है? अब ये पिक्चर किस चीज़ की है? महल। महल अगर हम शब्द लिख रहे हैं तो कैसे लिखेंगे? म, और किसकी आवाज़ आ रही है? ह, और किस वर्ण की आवाज़ आ रही है? ला, महल। ठीक है तो हमारा शब्द यहाँ पर बना म, ह, ल, महल। ठीक है, अब ये क्या है? कौन है ये? मछली जल की रानी। तो यहाँ पर हम मछली लिखेंगे। किस तरह से? माँ की आवाज़ आ रही है हमें, छ की आवाज़ आ रही है और ला ला पर किस मात्रा की आवाज़ आ रही है? मछली, बड़ी आवाज़ है, यानी बड़ी की मात्रा, मछली। ठीक है, अब हमारा यहाँ पर शब्द बन गया ये मछली। तो वर्णों के सही मेल से हमारा क्या बनता है? शब्द बनता है। दो या दो से ज़्यादा वर्णों के मेल से हमारा शब्द बनता है। अगर हम इन शब्दों को, इन वर्णों को हम आगे पीछे लिखेंगे तो क्या होगा? देखिए, क्या ये सही शब्द बनेंगे? जैसे कि जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, सबसे पहले हमारा शब्द है कलश। अगर हम इसको वर्णों को आगे पीछे कर कर लिखें, जैसे ला पहले लिख देते हैं हम, ठीक है? ला हमने पहले लिख दिया और का हमने ये बीच में लिखा और लास्ट में हमने श बना दिया। तो क्या हुआ ये? लकश। अभी समझ में आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है ना? ऐसे ही हमारा दूसरा शब्द है मोर। तो हम रा पहले लिख दें और माँ और उसके बाद ओ की मात्रा रमो। कोई शब्द नहीं हुआ। इसी तरह से हमारा तीसरा शब्द क्या है? तीसरा शब्द है हमारा महल। तो अगर हम इसको ला को पहले लिख दें और फिर माँ लिख देते हैं, हा लिख देते हैं और फिर माँ बना देते हैं, तो क्या हुआ? ये लहम। कुछ शब्द ये समझ में आ रहा है आपको? नहीं आ रहा है ना? इसी तरह से फोर, हमारा कौन सा शब्द है ये? मछली। तो हम छा पहले लिख दिया हमने और फिर हमने माँ बना दिया और फिर हम ला पर बड़ी की मात्रा लगा देंगे, छमली। तो अब ये शब्द हमें समझ नहीं आ रहे हैं ना? क्यों समझ नहीं आ रहे हैं हमें ये शब्द? क्योंकि इनको सही जगह नहीं लिखा गया, ये सही शब्द हमारे नहीं है। लकश, रमो, लहम, छमली, ये शब्द हमारे सही नहीं है। ठीक है? अगर हम वर्णों को, हमने यहाँ पर वर्णों को आगे पीछे कर दिया है, इसलिए हमारे ये शब्द सही नहीं बने हैं। अगर हम इन वर्णों को सही जगह लिख रहे हैं, देखिए सही जगह यहाँ पर हमने लिखा है, तो ये शब्द हमारे समझ में आ रहे हैं आसानी से, ये हमारे सही शब्द हैं। ठीक है?
ये हमारे सही शब्द हैं। कलश, मोर, महल, मछली। आपको समझ में आया? दो या दो से अधिक वर्णों के सही मेल को हम शब्द कहते हैं। और शब्द कैसे बनते हैं? शब्द वर्णों, वर्ण या अक्षर के मेल से शब्द बनते हैं। ठीक है? जैसे यहाँ पर हमारा क वर्ण है, ल वर्ण है, श है तो इससे मिलकर हमारा एक शब्द बना कलश। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? यह है मो और माँ है, ओ की मात्रा और रा। इससे मिलकर हमारा एक शब्द बना मोर। यहाँ पर म, ह, ल, महल, ये एक शब्द बना। तो वर्णों के सही मेल से शब्द बनते हैं। अब मैं आपको आगे समझाऊँगी वाक्य। वाक्य कैसे बनते हैं। जैसे कि बच्चों आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने वाक्य लिख रखा है और ये एक पिक्चर लगाई लगाई है मैंने। इस पिक्चर को देखकर हमें एक वाक्य बनाना है, ठीक है? तो हम वाक्य बनाएँगे। बताइए क्या वाक्य बनेगा इस पिक्चर को देखकर? ये क्या है? बिल्ली। और ये क्या है? चूहा। बिल्ली क्या कर रही है बताइए? बिल्ली चूहे के पीछे दौड़ रही है। अगर हम इसको लिखेंगे इस तरह से, चूहे चूहे, बिल्ली चूहे, बिल्ली पीछे के दौड़ी, पीछे के दौड़ी। औ की मात्रा की आवाज़ आ रही है, ठीक है? द, औ की मात्रा, ड़ी, यानी बड़ी की मात्रा की आवाज़ आ रही है, दौड़ी, ठीक है? तो यहाँ पर हमारा ये वाक्य क्या आपको समझ में आ रहा है? बताइए। ये गलत लग रहा है या सही लग रहा है आपको? गलत है ना? ये वाक्य गलत क्यों है? क्योंकि हमने शब्दों को सही जगह नहीं रखा है। वाक्य कैसे बनते हैं? शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं, ठीक है? कितने शब्दों का इस्तेमाल किया है यहाँ पर? एक, दो, तीन, चार, पांच। यहाँ पर पाँच शब्द हैं, लेकिन हमने इन शब्दों को सही जगह नहीं लिखा है, जिससे हमारा ये सही वाक्य नहीं बना है। यह हमारा वाक्य गलत है। अगर हमें सही वाक्य बनाना है तो हमें शब्दों को सही जगह लिखना होगा, जिससे हमारा वाक्य सही बन जाए और आसानी से समझ में आ जाए सभी के, ठीक है? तो अगर हम सही वाक्य बनाएँगे तो क्या बनाएँगे बताइए? बिल्ली बिल्ली, चूहे चूहे के पीछे दौड़ी। ये बताइए, ये सही वाक्य है ना? ये आसानी से हमें समझ में आ रहा है, ठीक है? ये हमारा सही वाक्य हुआ, देखिए। अब हमने शब्दों को सही जगह लिखा है, जिससे ये हमारा वाक्य सही हो गया है और हमें आसानी से समझ में आ रहा है। ये हमारा सही वाक्य है। ठीक है, आपने क्या समझा कि वर्णों के मेल से वर्ण या अक्षर मिलकर क्या बनाते हैं? शब्द बनाते हैं, या वर्ण दो या दो से अधिक वर्णों के मिलाने से शब्द बनते हैं सही मेल से, ठीक है? दो या दो से अधिक वर्णों के सही मेल से शब्द बनते हैं। और वाक्य कैसे बनते हैं? शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं, ठीक है? वाक्य भी हम कैसे, देखिए, अगर हम सही शब्द को सही जगह लिख रहे हैं तभी हमारा सही वाक्य बनेगा, ठीक है? तो वर्णों के सही मेल से शब्द बनते हैं और शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। तो आपको समझ में आ गया शब्द और वाक्य? अब मैं आपसे बातें कर रही हूँ तो ये भी मैं कैसे कर रही हूँ? वाक्यों के ज़रिए कर रही हूँ। वाक्यों में अपनी बात आपको समझा रही हूँ या आप अपनी कोई बात मुझसे कहेंगे तो कैसे कहेंगे? वाक्यों के ज़रिए ही कहेंगे। ठीक है? तो आपको आशा करती हूँ समझ में आ गया होगा ये शब्द और वाक्य। आपको याद रखना है, ठीक है? शब्द कैसे बनते हैं? वर्ण या अक्षर के मेल से, सही मेल से शब्द बनते हैं और शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। ओके, अब मैं आपको पुस्तक अभ्यास कार्य समझाऊँगी नेक्स्ट वीडियो में। ओके।